गुट मॉर्निंग गाइस तो कैसे हैं आप सब हमारी ड्रीम फैमिली वेलकम टू व्लॉग टू आज का व्लॉग बड़ा ही इंट्रस्टिंग है आप पूरा देखिए और बताना फिर कैसा लगा तो स्टार्टिंग हम करते हैं भगवान के दर्शन से जैसा कि आप देख पा रहे हैं बजरंग बली की फोटो तो एक बार दर्शन कर लीजिए उसके बाद हम आगे का व्लॉग पंटीनिव करेंगे जैब बजरंग बली तो बगवान के दर्शन तो आपने करी लिया होंगे और आप जैसा देख सकते हैं मौसम कितना सोहाना हो रहे हैं बादल एक दम आ रखे हैं धूप भी जाद नहीं हैं मौसून का मौसम है और ऐसा मौसम होना तो बनता है और इस मौसम में व्लॉग बनाने का मज़ा ही कुछ और है आई होप आपको ये व्लॉग अच्छा लगएगा सो एक दम लास तक देखते रहे हैं और कमेंट करके जरूर बताना कि व्लॉग कैसा लगा क्या कमिया है हम सब उसको ठीक करने की कोशिश करें आई होप आपको ये व्लॉग देखने में भी उतना ही मज़ा आने वला है और ये हम अपनी सूपर बाइक से यूलू बाइक पर आ चुके हैं और ये बहुत ही एक मज़ेदार राइड है जिसको चला के बहुत ही हमें मज़ा आ रहा है और बहुत इतने प्यारे मौसम में बहुत ही जादा अच्छा लग रहा है बाइक को चलाने में और ये हम YOLO पे जूल रहे हैं जिसमें बहुत ही जादा मजा रहा है और एक्तम सेफटी के साथ क्योंकि ट्राफिक बहुत जादा चलता है इस ताइम पे और ट्राफिक का एक्तम ध्यान रखते हुए हम YOLO चला रहे हैं ऐसे हमें एक हादसे बना रहे हैं लेकिन पूरी सेफटी के साथ चला रहे है तो आप भी अगर चलाएं तो पूरी सेफटी का ध्यान रखिए और मज़े उठाई है YOLO राइट्स के और ये हम CP की गलियों में गूमते हुए तो हमें जरूर बताईएगा आपको कैसा लग रहे हैं ये सब देखते हुए क्योंकि हमें बहुत ही जादा मज़ा रहा है और I hope आपको उससे जादा ही मज़ा रहा होगा ये सब देखते हुए CP की ग्री उसकी खाली रोड्स पे बहुत ही जादा आनन लेते हुए हम आपके लिए व्लॉक शूट कर रहे हैं तो उसके लिए एक लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करके जरूर बताईए कि आपको ये व्लॉक देखने में कैसा लग रहा है I hope आपको ये बहुत सब अच्छा ही लग रहा होगा I hope हमारी dream family हमें ऐसे ही प्यार देती रहेगी support करती रहेगी कि जिसके लिए हम आगे ऐसे vlog शूट करते रहें आप सब के लिए और और हम पूरी कोशिश करेंगी कि जैसे हमें मज़ा आ रहा है हमारे dream family को भी डेखकर उतना ही मज़ा आए जिससे वो ये व्लॉक्स और देखें और और शेयर करें और बहुत ही आनंद लें इस व्लॉक का अब हम भी इस बाइक को चलाते चलाते ठक गए हैं क्योंकि ये एक बैटरी वली स्कूटी ही है जैसे स्कूटी में सिर्फ पेट्रोल डलता है इसमें बैटरी होती है जिसकी वज़से हम भी अब चला चला के थोड़े ठक गए हैं और आप जैसे देख सकते हैं हमारी नैशनल बर्ड पीकॉख हमें देखने को मिली कितनी प्यारी वर्ड आए और इसे देख के अलगी मज़ा आए तो कैसी चल रही है आप सब की यूलू राइड हमें कमेंड करके जरूर बताईए और जहां आपको लगे आपको मज़ा नहीं आया है वो भी कमेंड करके जरूर बताईए कि हम उसको आने वले ब्लॉग में ठीक कर सके और आपको थोड़ा ज़ादा मज़ा है ये सब देख के तो चलिए हम अपनी यूलू बाइक को रखकर अपनी बैटमेंड बाइक को उठाने वले हैं तो तब तक के लिए आप ये प्यारे व्यूस का नजारा लीजिए और मज़े करिए तो चलिए आपने प्यारे व्यूस तो देखी लिए हैं अब हमें बहुत ज़्यादा भूक लगरी है तो हम कुछ खाने जाते हैं अब आपको बताएंगे हमकी हमने क्या खाएं तब तक के लिए आप देखिए हमारी बैटमेंड बाइक की राइड और व्यूस का मज़ा लीजिए तो चलिए हमारा खाना आ चुका है तो मिलते हैं खाना खाने के बाद तो यहां हम करते हैं अपना ब्लॉग एंड आपको ब्लॉग अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा कि आपको लेटस्ट अपडेट के बारे में जरूर पता लगे तिल लाइज टाइब से अपपी और एंजो यर दे बगा बगा बगाई बगाई दीने